हेलो एंड नमस्कार, welcome back to YouTube channel Frontier Academy. आज हम पढ़ेंगे Figure of speech. आज है Figure of speech की क्लास टू। पहली क्लास में मैंने ये पांचों अलंकार पढ़ा दिए, simile, metaphor, personification, oxymoron, apostrophe. आज हम पढ़ेंगे alliteration, hyperbole, onomatopoeia, pun and euphemism. तो ठीक है, तो थोड़ा सा Figure of speech के बारे में जान लेते हैं क्या है ये। ये बेसिकली होता है आभूषण। जैसे स्त्री को आभूषण की जरूरत होती है टू ग्रेस the beauty, ऐसी ही सेंटेंस को जरूरत होती है Figure of speech की टू ग्रेस the beauty. ये बेसिकली अडॉन करते हैं, ये नीचे लिख रखा है मैंने, they adorn the sentence. Adorn का मतलब होता है ब्यूटीफाई, सुंदर करना, सजाना। सिंपल सेंटेंस को सुंदर बनाने के लिए Figure of speech का यूज़ करते हैं। ठीक है, किसी भी वाक्य को अधिक प्रभावशाली बनाने के लिए Figure of speech का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, तो विदाउट वेस्टिंग मच टाइम हम मूव करते हैं Figure of speech पे। Alliteration, the occurrence of a same letter or sound at the beginning of adjacent or closely connected words. In other words, repetition of consonant with beginning letter. जब भी किसी भी किसी भी वाक्य में वर्ड्स आ रहे हैं और उनका पहला जो लेटर है, जो कॉन्सोनेंट है, वो सेम हो। लाइक एग्जाम्पल था Peter Piper pick the peck of pickled peppers. P P P P, सब जगह पी पी आ रहा है ना, तो देखो ये अलिट्रेशन का एग्जाम्पल है। Peter Piper peck the peck of pickled pepper, इसका मतलब हो गया कि मसालेदार एक चुटकी में पीटर ने चुराया, इस something like that, but is isn't saying of alliteration. ठीक है, sheep should sleep in a shed, S S S S आप देख सकते हो। तो इस केसेस में लाइक हिंदी में बात करते हैं, रघुपति राघव राजा राम, रे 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 रे, चंदू के चाचा ने चंदू के चाची को, च च च च। A good cook could cook, एक अच्छा रसोईया एक अच्छा खाना बना सकता है। तो बेसिकली सी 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 देख रहे हो ना, तो जब भी इस टाइप के में ही अनुप्रास उसको हिंदी बोलते हैं, इस टाइप वाले में अलिट्रेशन होता है। ठीक है, पहला सेम है कॉन्सोनेंट। तो हाइपरबोलिक, ये इंपॉर्टेंट Figure of speech को ध्यान रखते हैं। It is a basically word from Greek, इसका मतलब होता है एक्सेस। जो ग्रीक में ये हाइपरबोली यूज होता है, एक्सेस होता है। ये एग्जेजरेशन के लिए होता है। एग्जेजरेशन होता है बड़ा चढ़ाकर, जब भी किसी बात को हम बड़ा चढ़ाकर बोलते हैं ना, बहुत ही ज़्यादा बड़ा चढ़ाकर, उसको बोलते हैं एग्जेजरेशन। हाइपरबोली एग्जाम्पल होता है अतिशयोक्ति का। ठीक है, एग्जाम्पल देखते हैं, he is running faster than wind, वो हवा से भी तेज़ दौड़ता है। ऐसा हो सकता है हवा से भी आदमी को तेज़ दौड़ सकता है, बट फिगर उसको बोलने मतलब ही is running fast को हमने सजा दिया, हाइपरबोली का यूज़ करा, he is running faster than wind. ठीक है, तो ये हो गया हाइपरबोली। अगर मैं बोलूँगा he is running like a wind, ये भी Figure of speech हो गया, बट ये simile हो गया। बोलता हूँ मैं he is running like a wind, ठीक है, विंड, देखो लाइक यूज़ करा तो सिमिली हो गया, मैंने पहली क्लास में बताया था, ठीक है। यहाँ पे कंपेयर कर दिया, बस he is running faster than wind, तो ये हाइपरबोली हो गया। Katrina Kaif skin is softer than silk, silk तो पहले से ही बहुत सॉफ्ट होता है, बहुत ही रेशमीदार होता है, उसकी स्किन उससे ज़्यादा सॉफ्ट है, ये भी बड़ा चढ़ा के बात बोली गई है, अतिशयोक्ति का यूज़ करा है यहाँ पर, तो again it is an example of hyperbole. I have told you million times, ऐसा होता है मिलियन टाइम्स, मिलियन होता है दस लाख, ठीक है, दस लाख बार नहीं होता, एक बार दस बार पंद्रह बार बोलता है इंसान, बट बोलता है I have told you many times, इसको सजा दिया, मैनी टाइम्स को यहाँ पे सजाया है और यूज़ करा है मिलियन टाइम्स, बड़ा चढ़ा के बोला hyperbole, I have told you million times. We have not met since ages, ages से नहीं मिले, ऐसा थोड़ी होता है। We have not met since year, two year, दस साल ऐसे होता है, बट एजेस तो नहीं होता ना, इरा तो नहीं होता, बट ने बड़ा चढ़ा के बोला है तो हाइपरबोले का यूज़ हुआ है यहाँ पे, ठीक है। We have not met for a long time, ये सेंटेंस था सिंपल, इसको थोड़ा figure of speech यूज़ करके कराया तो हाइपरबोले बना दिया सिंस एजेस यूज़ करके। I hope clear हूँ मैं। पन, अब पन को बहुत सारी डेफिनेशन है उसकी, थोड़ा थोड़ा पढ़ते हैं इसको। Basically humorous way of using a word है which gives more than one meaning, it is basically a sort of joke. पढ़ोगे तो थोड़ा लगेगा ह्यूमरस वे में यूज़ करा है। जब भी किसी एक शब्द को, like a pun is a figure of speech that plays with word, शब्दों से खेला जाता है यहाँ पे, एक वर्ड यूज़ करेंगे उसके मल्टीपल मीनिंग हो सकते हैं, ठीक है, या फिर वर्ड्स यूज़ करेंगे जो पढ़ने में सेम है, मतलब, अ, होमोफोन्स हैं जो साउंड सिमिलर है बट डिफरेंट मीनिंग हो सकते हैं, तो बेसिकली पन वहाँ यूज़ करा जाता है। एग्जाम्पल देखोगे आपको समझ में आ जाएगा। Fishes are smart because they live in school, fishes smart होती हैं because वो स्कूल में रहती हैं, एक मतलब तो ये हो गया, स्कूल हो गया स्कूल वाला, ठीक है, जहाँ बच्चे पढ़ने जाते हैं। Fishes are smart because they live in school, जो ग्रुप ऑफ फिशेज है ना उसको भी स्कूल ही बोलते हैं। दो मतलब हो गए, स्कूल के हैं दो मतलब निकल गए, ठीक है। और ह्यूमरस वे में पढ़ोगे ना कि फिशेज स्कूल में रहती हैं तो थोड़ा ह्यूमरस भी साउंड हुआ और मतलब भी यहाँ पे स्कूल के दो हो गए, तो बेसिकली यहाँ पन यूज हुआ है। The horse is a stable animal, अब यहाँ पे देखो स्टेबल एनिमल है, स्टेबल होता है, एक होता है अस्तबल, ठीक है, एक स्टेबल होता है फर्म, मजबूत, स्ट्रॉन्ग जो होता है, है ना, तो ये बेसिकली होता है horse is a stable animal. तो यहाँ पे स्टेबल के दोनों मतलब आ रहे हैं, अस्तबल वाला भी और स्ट्रॉन्ग वाला भी, तो ये पन हो गया। You were right so I left, अब देखो यहाँ पे दो मतलब आते हैं, आप सही थे तो मैं वहाँ से चला गया, you were right तो I left, मैं निकल गया वहाँ से। एक दूसरा मतलब है आप राइट जा रहे थे तो मैंने लेफ्ट ले लिया, तो यहाँ देखो दो मतलब आ रहे हैं, समझ में आया ना, आप सही थे तो मैं वहाँ से निकल गया, you were right so I left, you were right so I left, आप राइट जा रहे थे तो मैं लेफ्ट, मैंने लेफ्ट ले लिया, ठीक है। I hope समझ में आ गया। एक एग्जाम्पल मैं आपको यहाँ पे और देता हूँ, काफ़ी अच्छा एग्जाम्पल है, ये एग्जाम में पूछा गया है, इसको हटा देता हूँ, यहाँ पे थोड़ी जगह बना लेते हैं। आ, ये रहा।
ठीक है, बोलते हैं is life worth living depends upon the liver, is life worth living it depends upon the liver. देखो लाइफ जीने के योग्य है, worth living depends upon liver, liver पर डिपेंड करता है। अब यहाँ लीवर के दो मतलब है, एक तो लीवर वाला जो किडनी लीवर वाला है, बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ही ज़्यादा मतलब ऑर्गन होता है बॉडी का, जो काफ़ी चीज़ें कंट्रोल करता है। ये ख़राब हो जाए तो भाई जी ही नहीं पाएगा इंसान। एक लीवर हो गया जो लाइफ जी रहा है, लीवर, ठीक है, जो ज़िंदगी जी रहा है, डूइंग, डूअर, ठीक है, कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया ना, जो जी रहा है ज़िंदगी, ज़िंदगी जी रहा है। और एक हो गया लीवर किडनी वाला, लीवर किड लीवर किडनी वाला। तो यहाँ पे लीवर के दो examples हो गए, दो मतलब हो गए। तो बेसिकली एक मतलब के एक सेंटेंस में जब दो मतलब निकल रहे हो ना तो pun यूज़ करा जाता है। अनोमोटोपिया, ध्वनि सूचक बोलते हैं इसको, the formation of word from the sound. कुछ वर्ड की फॉर्मेशन साउंड से होती है। एग्जाम्पल देखते हैं, splash in a water, woof by a dog, quack by a duck, hiss by snake, chirping birds, buzzing bee, roaring lions, शेर का दहाड़ना, बत्तों का क्वैक क्वैक करना, हिस सर्प, सर्प का हिस करना, कुत्ते का भौंकना, चिड़िया का चहकना, चर्पिंग बोलते हैं उसको। तो बेसिकली ये टाइप जो होता है ना वो onomatopoeia में आता है, ठीक है। जब भी आवाज़ से फॉर्मेशन ऑफ वर्ड होता है फ्रॉम साउंड से, तो ये onomatopoeia का एग्जाम्पल है। इसको हम देखते ही तक जब भी कभी आएगा तो लग देंगे I heard the woof of dog, तो I use onomatopoeia. Euphemism पढ़ते हैं, मधुर भाषी, बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखना है इसको। A way of speaking the unpleasant things in a pleasant manner, ठीक है, कठोर शब्दों को मधुर शब्दों में बोलना, ठीक है, कठोर शब्दों को मधुर शब्दों में बोलना, ठीक है। She has failed this time, यार फेल्ड हो गया, किसी को बोलोगे तो फेल हो गया तो एकदम साउंड बुरा लगेगा ना, उसको बोलो she could not make it this time, वो इस बार नहीं कर पाई। हिज फादर डाइड, वो मर गया, गंदा लगता है, बोलते हैं passed away, his father passed away. Accidental deaths को बोलते हैं कोलेटरल डैमेज, ठीक है, समझ में आ गया ना, कोलेटरल डैमेज। चलो this is collateral damage. Don't lie to me, मुझसे झूठ मत बोल, एकदम लगेगा उसको यार ऐसे कैसे बोल रहा है, झूठ मत बोल, मैं कौन सा झूठ बोल रहा हूँ। इसको थोड़ा सा सजा के बोलते हैं Euphemism को, बात तो अनप्लेजेंट है कि झूठ मत बोल, बट थोड़ा तरीके से बोलेंगे, don't tell me a फेरी टेल, मुझे परियों की कहानी मत सुना, ये भी तो मतलब हो गया झूठ मत बोल, बट एक तरीके से, एक, एक शब्दों में अच्छे तरीके से बोला है। Like he has sent to jail, he has sent to correction facility, jail को बोलते हैं correction facility. He is unemployed, यार तुम बेरोजगार हो, ऐसे किसी को बोलोगे तो उसको थोड़ा लगेगा, उसको मतलब जॉबलेस लगेगा, he, he is jobless, he is unemployed, थोड़ा गलत लगेगा। अब बोलेंगे ही इज़ बिटवीन जॉब्स, तो लगेगा हाँ भाई जॉब्स के बीच में है, मतलब तैयारी कर रहा है, पेपर दे रहा है, लग जाएगी नौकरी। Sound like this. The people of slum are poor, poor नहीं बोलते, अंडर प्रिविलेज बोल देते हैं बहुत बार, टू, अ, कठोर शब्दों को मधुर शब्दों में बोलने के लिए। हैंडीकैप्ड को बोला जाता है, हैंडीकैप कम बोला, डिफरेंटली एबल्ड बोल देते हैं, डिफरेंटली एबल्ड। तो बेसिकली ये सारे हमने पांच पार्ट ऑफ स्पीच आज भी कवर कर लिए हमने, उससे पहले पांच करे थे। अब नेक्स्ट क्लास में क्लास थ्री में हम दोबारा पार्ट ऑफ स्पीच पांच करेंगे। और आज का लेक्चर हम यहीं समाप्त करते हैं। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और आने वाली सारी वीडियोस का लाभ उठाइए और रेडी रहिए नेक्स्ट क्लास के लिए। इसके बाद में सारे जितने क्वेश्चंस आए हैं ना पार्ट ऑफ स्पीच के, CTET में, UPTET में, KVS में, सारे एक चैप्टर में डालूंगा, हाँ सॉरी, सारे एक लेक्चर में रिकॉर्ड करके उसको प्रस्तुत करूंगा। Thank you and all the best.